प्यार है नाम तुम्हाराः क्या हुआ था स्नेहा माँ के साथ। हेलो, कौन? पहचानो, कौन है? अरे यार, भुला दिया हमें। और एक खिलखिलाती हुई हंसी फोन पर सुनाई पड़ी। अरे स्नेहा, तुम इतने दिनों बाद कैसी हो? नेहा पहचान कर खुशी जाहिर करते हुए बोली। नेहा, यार तुम तो मेरी पक्की सहेली हो, तुमसे कैसे दूर रह सकती थी? ऐसे भी दोस्ती निभाने में हम तो नंबर वन हैं। बहुत सारी बातें करनी है मुझे तुमसे। अच्छा, मेरा फ़ोन नंबर लिख लो, अभी मुझे हॉस्पिटल जाना है, कल बात करते हैं। और स्नेहा ने फ़ोन रख दिया। हॉस्पिटल? बात अधूरी रह गई। नेहा कुछ चिंतित हो उठी, आखिर उसे हॉस्पिटल क्यों जाना था? नेहा बुदबुदा रही थी। नेहा के मन में स्नेहा की स्मृतियां चलचित्र की तरह तैर गईं। कॉलेज में फॉर्म भरने की लाइन में नेहा खड़ी थी, लाल रंग के पोल्का डॉट का सूट पहने, और उसी लाइन में स्नेहा काले रंग के पोल्का डॉट का सूट पहने खड़ी थी। उन दिनों पोल्का डॉट का फैशन चल रहा था। गम है किसी के पास? स्नेहा जोर से बोली। स्नेहा को फॉर्म पर फोटो चिपकानी थी। हाँ है, देती हूँ। नेहा ने मुस्कुराते हुए गम की छोटी सी शीशी स्नेहा को थमा दी। बदले में स्नेहा ने मुस्कान बिखेर दी। फॉर्म जमा कर बाहर निकलते हुए स्नेहा चपल मुस्कान के साथ नेहा की ओर मुखातिब हुई। Thank you so much, form से मेरी फोटो निकल गई थी, मैं तो घबरा गई थी कि क्या होगा अब। Thank you कैसा, चलो आओ उधर सीढ़ियों पर थोड़ी देर बैठते हैं, नेहा बीच में ही बोल पड़ी। नेहा, स्नेहा दोनों वहां अकेली थीं। दोनों को शायद इसलिए एक दूसरे का साथ मिल गया था। अच्छा, तुम्हारा नाम क्या है? स्नेहा ढोले। और तुम्हारा? नेहा खरे। अरे वाह, हम दोनों के नाम कितने मिलते हैं, और हमारी ड्रेसेस भी। नेहा आश्चर्य मिश्रित खुशी के साथ बोली। वैसे ढोले, क्या हम गढ़वाल के हैं? स्नेहा ने उत्तर दिया। नेहा गौर से स्नेहा को निहार रही थी। बड़ी बड़ी आंखें, तीखी नाक, गुलाब की पंखुड़ियों जैसे होंठ, दमकता हुआ रंग, मतलब सुंदरता के पैमाने पर तराशा हुआ चेहरा थी स्नेहा, और पहाड़ी निश्चलता से सराबोर उसका व्यक्तित्व। क्या हुआ? स्नेहा ने टोका। न न नहीं, बस ऐसे ही, नेहा मुस्करा कर रह गई। तुम कितने भाई बहन हो? स्नेहा ने पूछा। एक भाई बहन। हम भी एक भाई बहन हैं। कितना कुछ मिलता है हम में न, स्नेहा जोर से खिलखिलाते हुए बोल पड़ी। हाँ सच में, नेहा भी आश्चर्य से भर गई थी।
तो आज से हम दोनों दोस्त हुए, दोनों ने एक साथ हाथ पकड़ कर हंसते हुए कहा था। लखनऊ अमीनाबाद कॉलेज से निकलकर दोनों ने पाकीज़ा जूस सेंटर पर ताज़ा ताज़ा मौसमी का जूस पिया। दोनों को ही मौसमी का जूस बहुत पसंद था और इस तरह शुरू हुई दोनों की दोस्ती। लोग कहते हैं दोस्त हम चुनते हैं, पर नेहा का मानना है कि दोस्ती भी हो जाती है, जैसे उस दिन स्नेहा से उसकी दोस्ती हो गई थी। नेहा स्नेहा की यादों को एक सिरे से समेट रही थी। उसने पुराने एल्बम निकाले। एक फोटो थी एनसीसी कैंप की, जिसमें वह खुद और स्नेहा पैरासीलिंग कर रही थी। नेहा को कैंप की याद आई। यार, वह लड़का कितना हैंडसम है, बस एक नज़र देख ले। स्नेहा ने चुहलबाजी करते नेहा से कहा था। क्या स्नेहा, हर समय लड़कों को देखती रहती हो? नेहा गंभीरता उड़कर बोली थी। अरे यार, एनसीसी में हमारे कैंप लड़कों से अलग हो जाते हैं, तो नैनसुख तो ले ही सकते हैं न, स्नेहा बोलते बोलते जोर से हंस पड़ी थी। नेहा और स्नेहा दोनों ने ही ग्रेजुएशन में एनसीसी ली थी और पहली बार दोनों घर से दूर कैंप गई थीं। साथ साथ खाना, साथ साथ रहना, साथ साथ परेड करना, लगभग सारे काम साथ। उनकी दोस्ती गहरी होती जा रही थी। कितने गंदे पैर लेकर आई हो, स्नेहा ने डांटते हुए कहा था। अरे यार, आज मेरी सफाई की ड्यूटी थी, सो पैर में कीचड़ लग गया, नेहा ने गुस्साते हुए कहा था। हम मम कैंप की सफाई कर खुद को गंदा कर लिया, स्नेहा बड़बड़ाती जा रही थी। स्नेहा तुरंत उठी और एक तौलिया लेकर नेहा का पैर बड़ी ही तन्मयता के साथ साफ करने लगी। नेहा स्नेहा का ये रूप देखकर हैरान थी। स्नेहा को उसका पैर साफ करने में तनिक भी संकोच नहीं हुआ। एक मातृवत भाव के साथ वह ये सब कर रही थी। कहाँ से आई उसके अंदर यह भावना? शायद उसकी परिस्थितियां। नेहा सोच में में पड़ गई थी। एक दिन पाकीज़ा जूस सेंटर पर जूस पीते पीते नेहा ने कहा, स्नेहा आज चलो मेरे घर, मेरे माम पापा से मिलो। स्नेहा उस दिन नेहा के घर गई। उसे नेहा के यहाँ बहुत अच्छा लगा। कितने अच्छे हैं तुम्हारे माम पापा और तुम्हारी प्यारी सी दादी। माँ ने कितने अच्छे पकौड़े बनाए, स्नेहा बिना रुके बोले जा रही थी। अचानक मुस्कराई, और तुम्हारा भाई भी बहुत अच्छा है। शरारत के साथ आंखें मटकाते अपने चिरपरिचित अंदाज में स्नेहा बोली थी। स्नेहा के इस अंदाज को नेहा बखूबी समझ चुकी थी। वो भी हंस पड़ी। अब मुझे भी अपने घर ले चलो, नेहा ने स्नेहा से कहा। मेरे घर? स्नेहा कुछ हिचकिचा गई। ले चल। स्नेहा, तुम्हारा घर तो सीतापुर रोड पर खेत खलिहानों के पास है, बहुत मज़ा आएगा। हम अच्छा, कल चलना। स्नेहा का स्वर कुछ धीमा पड़ गया था।
कितनी सुंदर जगह है तुम्हारा घर, हरे भरे खेतों के बीच। नेहा स्नेहा का घर देखकर खुशी से झूमी जा रही थी। स्नेहा का घर कच्चे रास्तों से गुजरता था। घर पहुंचते ही स्नेहा ने अपनी दादी माँ से मिलवाया, ये है मेरी सबसे प्यारी दादी, तुम्हारी दादी की तरह। और दादी, ये है मेरी पक्की वाली दोस्त नेहा। स्नेहा ने फिर गर्मा गर्म छोले चावल खिलाए। स्नेहा, छोले तो बहुत टेस्टी हैं, आंटी ने बनाए होंगे। नेहा खाते खाते बो, नहीं, मैंने बनाए हैं। स्नेहा कुछ गंभीर हो गई थी। तुमने? यार Sneha, you are great cook. वैसे आंटी कहाँ है? नेहा ने पूछा। मम्मी। स्नेहा की बात अधूरी रह गई। पीछे वाले कमरे से सांवली, साधारण सी बिखरे बालों के साथ एक महिला वहां आ गई। नेहा कुछ आश्चर्य से उन्हें देखने लगी। फिर मेरी मम्मी, क्या स्नेहा ने उस महिला का परिचय कराया। नेहा सोच में पड़ गई। स्नेहा तो कितनी सुंदर और उसकी मम्मी साधारण सी, बिखरे बाल, दांत भी कुछ टूटे हुए, ये कैसे? कई सारे सवालों से नेहा घिर गई थी। स्नेहा की मम्मी कुछ अलग सी मुस्कान के साथ अंदर चली गई। नेहा, तुम्हें आश्चर्य हो रहा होगा ना, मेरी मम्मी ऐसी। दरअसल मम्मी पहले बहुत अच्छी दिखती थी, लेकिन जब मेरा भाई किडनैप हुआ तब से मम्मी की हालत ऐसी हो गई। भाई तो वापस मिला, लेकिन मम्मी तब तक मेंटल पेशेंट हो चुकी थी। स्नेहा धीरे धीरे बोल रही थी। उफ, नेहा ने एक लंबी सांस भरी। कितना दुख है जीवन में, माँ होते हुए भी माँ का प्यार दुलार न मिले। स्नेहा तो अपनी माँ से कोई जिद भी न कर पाती होगी। नेहा का मन भरा जा रहा था। चलो नेहा, मैं तुम्हें अपना स्कूल दिखाती हूँ। हमारा स्कूल को एजुकेशन था, एक से एक स्मार्ट लड़के पढ़ते थे। अब तो हम गर्ल्स कॉलेज में आ गए। स्नेहा ने शायद नेहा के माथे पर पड़ी सलवटों को देख लिया था और वह माहौल को कुछ हल्का करना चाहती थी। स्नेहा, तुम भी ना, नेहा ने ये कहकर हंसी तो स्नेहा भी खिलखिला पड़ी थी। नेहा उस एल्बम की हर फोटो को बड़े गौर से देख रही थी। Welcome party, teachers day, farewell, annual function, हर फोटो में नेहा और स्नेहा छाई हुई थीं। दिन हंसते गाते पाकीज़ा जूस सेंटर का जूस पीते हुए बीत रहे थे, पर दिन हमेशा एक से नहीं रहते। ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के आखिरी दिनों में स्नेहा कॉलेज में लगातार गैरहाजिर हो रही थी। नेहा चिंतित थी, क्या हुआ, क्यों नहीं आ रही है स्नेहा? पता चला स्नेहा बहुत दिनों से हॉस्पिटल में एडमिट है। स्नेहा को क्या हो गया? नेहा परेशान हो उठी। नेहा हॉस्पिटल पहुंची जहां स्नेहा एडमिट थी। स्नेहा का चेहरा स्याह पड़ चुका था, आंखें गड्ढे में चली गई थी। चेहरा फीका फीका सा लग रहा था, देह जैसे हड्डी का ढांचा। नेहा को स्नेहा का वह पहले वाला दमकता सौंदर्य याद आ गया। और अब आओ नेहा, एक कमजोर सी आवाज और फीकी मुस्कान के साथ स्नेहा बोली। नेहा उसके पास रखे स्टूल पर बैठ गई। नेहा ने स्नेहा का हाथ पकड़ते हुए पूछा, क्या हो गया स्नेहा? किसी को कुछ बताया भी नहीं, अकेले अकेले ही सारे दुख झेलती रही। नहीं नहीं नेहा, कुछ पता ही नहीं चला। पहले फीवर और हल्की कमजोरी थी, फीवर की दवा ले लेती थी, पर घर का काम भी रहता था और वीकनेस बढ़ने लगी और एक दिन खून की बहुत सारी उल्टियाँ हुई। मेरे पापा तो बहुत घबरा गए, यहाँ हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया। स्नेहा धीरे धीरे सारी बातें नेहा को बताती जा रही थी। और तुम्हारी मम्मी? नेहा ने तुरंत ही पूछा। उद्धरण, मम्मी को तो कुछ पता ही नहीं चलता, वे तो। बोलते बोलते स्नेहा रुक गई और एक गहरी सांस अंदर खींचकर रह गई। पर खून की उल्टियां क्यों हुई तुम्हें? नेहा अगले प्रश्न के साथ तैयार थी। दरअसल मुझे सीवियर ट्यूबरकुलोसिस है, पूरे लंग्स में इन्फेक्शन है, थोड़ा मुझसे दूर ही रहो। स्नेहा पहले तो कुछ गंभीर थी, फिर हंस दी। पर स्नेहा, तुम्हारा इलाज तो सही हो रहा है न? यहाँ के डॉक्टर्स अच्छे हैं न? नेहा ने चिंतित स्वर में पूछा। स्नेहा के चेहरे पर शरारत टपक गई, बोली, अरे यार नेहा, डॉक्टर्स तो अच्छे हैं, एक नहीं दो अच्छे हैं, एक सीनियर डॉक्टर और एक जूनियर डॉक्टर। सीनियर वाला न मेरे गढ़वाल का ही है, पर सूरत जूनियर वाले की ज्यादा अच्छी है। स्नेहा, तुम नहीं सुधरोगी, इतनी बीमार हो फिर भी। नेहा हंसते हुए उसका गाल सहलाते हुए बोली। नेहा, तो क्या रोती रहूं हर समय? अब तुमने ही पूछा कि डॉक्टर्स कैसे हैं तो मैंने बताया। स्नेहा हल्के गुस्से से बोली। इतने में एक साधारण नयन नक्श का सावला डॉक्टर आया, उसे एग्जामिन किया और पूछा, स्नेहा जी, अब वॉमिटिंग बंद हुई? Feeling better now? हाँ डॉक्टर, स्नेहा ने धीमे से जवाब दिया। पीछे एक हैंडसम सा जूनियर डॉक्टर साथ था, उसने स्नेहा को कुछ दवाएं दी और मुस्कुराते हुए चला गया। उद्धरण, देखा स्नेहा, दोनों डॉक्टर अच्छे हैं न? स्नेहा चहक कर बोली। नेहा प्यार से स्नेहा को सहलाने लगी और बोली, स्नेहा जल्दी से ठीक हो जाओ, परीक्षाएं पास आ रही हैं, मैं तुम्हें नोट्स दे दूंगी, ओके। स्नेहा ने भी नेहा का दूसरा हाथ अपने हाथों से कस के पकड़ लिया और आंसुओं की दो बूंदें उसकी आंखों से छलक गईं। नेहा अपनी आंखों को छलकने से बचाने के लिए तेज आवाज में बोली, my dear, get well soon. Neha भीगी पलकों के साथ वहां से चली आई। परीक्षाएं पास आ गई थीं। स्नेहा की तबीयत पूरी तरह ठीक नहीं हो पाई थी। वह फाइनल एग्जाम नहीं दे सकी। स्नेहा हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर अपनी दादी के साथ पहाड़ चली गई। इधर नेहा आगे की पढ़ाई के लिए दिल्ली चली गई। वहीं हॉस्टल लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन करने लगी और साथ में सिविल सर्विसेज की भी तैयारी कर रही थी। उसे बिल्कुल भी फुर्सत न मिलती। मोबाइल उन दिनों था नहीं जो हर समय दोस्तों से वह बात कर सके। लखनऊ घर बात करने के लिए हफ्ते में एक बार हॉस्टल के पीसीओ जा पाती थी। नेहा स्नेहा को याद करती पर बात नहीं हो पाती। पता नहीं स्नेहा कैसी होगी, उसकी तबीयत, उसकी माँ का क्या हाल होगा। एक लंबी सांस खींच कर नेहा किताब खोलकर पढ़ने बैठ जाती। स्नेहा से मिले हुए नेहा को दस माइनस ग्यारह महीने हो रहे थे। नेहा दिल्ली से छुट्टियों में अपने घर आई हुई थी। कहते हैं किसी को शिद्दत से याद करो तो वह मिल ही जाता है। उस दिन भी ऐसा ही कुछ हुआ। स्नेहा ने नेहा को अचानक ही फोन लगा दिया था। अब नेहा दूसरे दिन स्नेहा के फोन का इंतजार कर रही थी और साथ ही चिंतित भी थी क्योंकि स्नेहा ने हॉस्पिटल जाने की बात कहकर फोन काट दिया था। कुछ देर बाद फोन की घंटी बजी। नेहा ने पहली घंटी बजते ही रिसीवर उठा लिया। हेलो स्नेहा। हाँ नेहा, मैं स्नेहा बोल रही हूँ। स्नेहा, कल तुमने हॉस्पिटल जाने की बात कह कर फोन काट दिया था, क्या तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं हुई? नेहा ने कुछ घबराते हुए पूछा। नेहा, मुझे कल जाना था हॉस्पिटल डॉक्टर से मिलने। वही तो मैं पूछ रही हूँ स्नेहा, डॉक्टर से मिलने तुम्हें क्यों जाना था? नेहा लगभग झुंझला कर बोली। नेहा, जब तुम मुझसे मिलने हॉस्पिटल आई थी तो याद है तुम्हें दो डॉक्टर्स मुझे एग्जामिन करने आए थे? हाँ हाँ, याद है मुझे। एक तो तुम्हारे पहाड़ के थे और दूसरे एक जूनियर डॉक्टर थे। हाँ, पहाड़ वाले डॉक्टर स्वप्निल जोशी, उन्होंने मुझे बुलाया था। स्नेहा बताने लगी। नेहा, परंतु कल शाम हमारी फैमिली डॉक्टर कुलकर्णी के क्लिनिक से जो फोन आया उसने तो पूरे घर में तहलका मचा दिया। हमारी मम्मी जी पेट से थीं। फोन मैंने ही सुना था। सुनकर मुंह खुला का खुला रह गया। दूसरी तरफ से डॉक्टर की सहायक का सुरीला स्वर उभरा था, कांग्रेचुलेशंस मिसेज अवस्थी is pregnant. मैं शायद संसार की ऐसी पहली बहू थी जो अपनी सास के गर्भवती होने की खबर उन्हें दे रही थी। पूरे घर में तहलका मच गया। मम्मी जी अपने कमरे में नजरबंद हो गईं। दादी जी की खुशी सातवें आसमान पर थी। घर में पुरुषों के आने से पहले ही उन्होंने मेरे सात वर्षीय बेटे अजय से मोबाइल से नंबर लगवा कर सारे रिश्तेदारों को ये खुशखबरी सुनाकर अपने सास होने के कर्तव्य का निर्वाह भी कर लिया। हम तीनों बहुओं में से मैंने और मझली देवरानी ने ये तय किया कि अपने अपने पति को ये खबर सारे कामों से निबटकर रात को शयन कक्ष में ही सुनाएंगे। मगर छोटी देवरानी मोनाली को पति अतुल को अभी यह खबर सुनाने से सख्त मना कर दिया, क्योंकि वह इस समय शहर से बाहर था और बेवजह उसे तनाव देना ठीक नहीं लगा। सहारा बना लिया। रेखा को उदास देखकर मांझी को बहुत तकलीफ होती। उनकी कोशिश होती कि रेखा खुश रहे। मांझी ने बहुत समझाने की कोशिश कर कहा, जिस माँ का जवान बेटा उसकी आंखों के सामने गुजर जाए, उस माँ के कलेजे से पूछो मुंह पर क्या गुजरती होगी। बेटे की मौत का गम कोई कम नहीं होता। मेरी आंखों के सामने मेरा जवान बेटा चला गया और मैं अभागिन बैठी रह गई। मैं किसके आगे रोऊं? मैंने तो कलेजे पर पत्थर रख लिया, लेकिन बेटा हम दोनों एक ही नाव पर सवार हैं। मांझी, विपुल अगर बीमार होते तो बात सम में आती, लेकिन अचानक विपुल का इस दुनिया को छोड़कर चले जाना, ना कुछ अपनी कही ना मेरी सुनी। मैं कितना अकेला महसूस कर रही हूँ, कुछ कह भी नहीं पाई विपुल से। जिसके लिए तुम दुखी हो वो मेरा भी बेटा था। एक बार मेरी तरफ देख मेरी बच्ची, वक्त हर जख्म का मरहम है, उसे जितना कुरेओगी उतना उभर कर आएगा। शांत मन से सोच कर तो देखो, जो यादें तकलीफ दे हों उन्हें भूल जाना ही बेहतर है बेटा। मांझी ने रेखा के सिर पर हाथ रखा और कहा, अब अपने बच्चे को देखो, यही हमारी दुनिया है, इसकी खुशी में ही हमारी खुशी है। तुम खुश रहोगी तभी मैं खुश रह पाऊंगी। विपुल और तुम एक ही ऑफिस में थे, तुम्हारे कंधों पर घर की जिम्मेदारी थी, इसलिए तुम्हें जॉब छोड़नी पड़ी। अब बेटी वक्त आ गया है, विपुल के छोड़े काम अब तुम्हें ही तो पूरे करने हैं। कल से तुम्हें ऑफिस भी जाना है, अब तुम्हें घर संभालना है। अब मैं तुम्हारी आंखों में आंसू न देखूं। चलो सोने की कोशिश करो। रेखा को नींद नहीं आई। इस घर में उसकी छोटी सी दुनिया थी जो उसने विपुल के साथ बसाई थी।
विपुल के साथ लड़ना, गगड़ना, रुठना मनाना सब ही तो था। अब ये दीवारें उसके आंसुओं की गवाह हैं। यही सोचते सोचते सारी रात पलकों में ही गुजर गई। आज रेखा का जन्मदिन भी है। वह बिस्तर पर लेटी सोचने लगी कि अगर विपुल होते तो चार दिन पहले से ही हंगामा हो रहा होता। पिछले साल की ही बात है। इस दिन विपुल ने घर ही सिर पर उठा लिया था। रेखा रेखा करते मुंह नहीं सूखता था। उदास मन से बिस्तर छोड़ चादर की तह बनाई और फ्रेश होने चली गई। सोचा आज के दिन जल्दी नहा लेती हूँ। मांझी और बबलू ने भी मेरे लिए कुछ प्लान किया होगा। नहाकर कपड़े पहन ही रही थी तो देखा ब्लाउज का हुक टूटा हुआ है। वह गाउन पहनकर मांझी के पास गई और उनके पैर छुए। मांझी ने रोज की तरह उसके सिर पर हाथ रखा, लेकिन जन्मदिन विश नहीं किया। रेखा ने मन में सोचा, शायद मांझी को मेरा जन्मदिन याद नहीं रहा होगा। आगे बढ़कर अपने बेटे बबलू को उठाया और स्कूल जाने के लिए तैयार होने के लिए कहा, लेकिन ये क्या, बबलू ने भी उसे विश नहीं किया। किसी को याद नहीं कि आज उसका जन्मदिन है। हमेशा मांझी उसके जन्मदिन पर माथा चमूती थी और बबलू चुम्मियां करने में कोई कसर नहीं छोड़ता था, पर आज ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। रेखा की आंखें भर आईं। वह बाथरूम में गई और चेहरे पर पानी की छींटें डालकर अपने आप को संभाला और ऑफिस जाने के लिए तैयार होने लगी। पीछे मुड़ विपुल की तस्वीर को देखा तो लगा कि वे मुस्कुरा कर ऑल the best कह रहे हों जैसे। रेखा को बबलू को स्कूल बस तक छोड़ना भी था। सोचने लगी इन तीन महीनों में जिंदगी के रंग ही बदल गए। मेरे दुख सुख का साथी जिसके साथ जीने मरने के वादे किए थे अब नहीं रहा। कैसे मैनेज होगा सब कुछ, मैनेज कर भी पाऊंगी या नहीं। मांझी यह सब देख अपनी बहू रेखा के लिए चिंतित रहती थी। उनकी कोशिश रहती कि रेखा को किसी तरह की कोई तकलीफ न हो। वे आगे बढ़ बढ़ कर उसका काम में हाथ बटाती। रेखा को देर होते देख मांझी ने घड़ी की तरफ नजर की, मन में सोचा आज रेखा को इतनी देर क्यों लग रही है। फिर आवाज लगाए, अरे बहू रेखा क्या कर रही हो, जल्दी करो बेटा, घड़ी देखो तुम लेट हो रही हो। बबलू की बस निकल गई तो तुम्हें स्कूल तक छोड़ना पड़ेगा। रेखा ने जवाब में कहा, बस मांझी जरा ब्लाउज में हुक टांक लूं फिर तैयार होती हूँ। लाओ बेटा ब्लाउज मुँह दे दो, हुक में लगा देती हूँ। अरे नहीं मांझी, आप मेरे ब्लाउज में हुक लगाएंगी, मुँह लो अच्छा नहीं लगेगा। मांझी ने फिर कहा, इसमें अच्छा नहीं लगने वाली क्या बात है बेटा, अगर मेरी जगह तुम्हारी माँ होती तो वे भी ऐसा ही करती। रेखा के उदास मन ने शादी के पहले की बात सोच कहा, नहीं मांझी ऐसा नहीं है, मेरी माँ ऐसा कभी।
नहीं करती और चार बातें मुंह सुना देती, कहती कि बेटी तुम्हें पराए घर जाना है, अपना काम स्वयं करने की आदत डालो, ससुराल में कौन करेगा, तुम्हारी सास। इतना कह हंस पड़ी। ये सुन मांझी को भी हंसी आ गई और कहा, अरे बेटा, हर माँ अपने बच्चों के अच्छे के लिए सीख देती है। लाओ ब्लाउज मुंह दे दो, हुक में लगा देती हूँ, तुम्हें देर हो रही है। बबलू की बस निकल गई तो फिर तुम्हें ही स्कूल तक छोड़ना पड़ेगा। इसी बीच बबलू स्कूल के लिए तैयार हो गया था। मांझी ने उसे नाश्ता दे दिया और पूछा, बेटा आज किस सब्जेक्ट का टेस्ट है? अंग्रेजी का दादी। रेखा ने तैयार होकर बबलू को आवाज लगाई, चलो बेटा। मांझी आप नाश्ता कर लेना, मैं निकलती हूँ। बहू, तुमने अपना लंच नहीं लिया? नहीं मांझी, आज बहुत देर हो गई, ऑफिस में ले कर कुछ खा लूंगी। बस तो निकल गई होगी मम्मी, घड़ी देखो, अब आपको ही छोड़ना पड़ेगा, बबलू बोला। उफ, रेखा के मुंह से निकला। मांझी बोली, कल से मुंह ही ध्यान करना पड़ेगा, लंच में पैक कर दिया करूंगी। नहीं मांझी, ऐसा मत करना, मैं खुद ही पैक कर लिया करूंगी, आज थोड़ी देर हो गई, कल से सब कुछ समय से मैनेज कर लूंगी। बेटा, मैं भी तो तुम्हारी माँ जैसी हूँ, अगर वे अपनी बेटी को इधर उधर दौड़ते भागते देखती तो वे भी ऐसे ही करती। सुबह के समय पचास काम होते हैं। मांझी आप तो मेरी माँ से भी बढ़कर हैं। मेरी माँ तो मुंह लो चार बातें सुना देती, कहती यहाँ तो बना बनाया मिल रहा है बेटी, ससुराल में खुद ही बनाना होगा और खुद ही पैक करना होगा, अभी से आदत सुधार लो वरना ससुराल में कौन करेगा, तुम्हारी सास। ये कह रेखा के चेहरे पर फिर मुस्कान तैर गई और फिर आगे बोली, हर काम में मेरी माँ मुँह सास का पहाड़ा याद करवा देती थी। अरे बेटा, पुरानी कहावत है कि सास तो मिट्टी की भी बुरी। मांझी, इस रिलेशन में तो मैं बहुत खुश हूँ। बेटी, तुम दोनों ही मेरी दुनिया हो, मेरा बेटा, बहू और बेटी तुम हो। तभी बबलू ने दादी को चूमा, ठीक है दादी, हम आकर मिलते हैं। दोपहर बाद बबलू स्कूल से आ गया, बहुत खुश था। दादी ने कहा, बेटा बहुत खुश हो, क्या बात है? अरे दादी भूल गई, आज मम्मी का जन्मदिन है, उन्हें सरप्राइज देना है। बबलू ने खाना खा लिया था। हाथ धोकर दादी पोते में मीटिंग हुई। बबलू ने कहा, दादी, मम्मी सोच रही होंगी कि किसी को मेरा जन्मदिन याद नहीं रहा, हम उन्हें सरप्राइज देंगे। हाँ बेटा, डिनर बाहर करेंगे, तुम्हें भी अच्छा लगेगा। अब तुम घर डेकोरेट करो, मुंह से चढ़ा उतरा नहीं जाएगा, ये काम आपका। ठीक है, मम्मी को पिंक रंग बहुत पसंद है, मैं पिंक रंग की साड़ी पैक कर देती हूँ, मम्मी को अच्छा लगेगा और उसके लिए सूजी का शीरा बना देती हूँ। ठीक है दादी, मैं मम्मी के लिए ग्रीटिंग लिखता हूँ। दादी क्या लिखूं ग्रीटिंग में? लिखो बेटा, फूल में जिस तरह खुशबू अच्छी लगती है, मुंह उसी तरह अपनी माँ अच्छी लगती है। जन्मदिन मुबारक हो मेरी प्यारी माँ। अरे वाह दादी, you are great, अब मजा आएगा। याहू, बर्थडे म्यूजिक भी लगा दो बेटा, मम्मी आज जल्दी ऑफिस से आ जाएंगी। गेट खुलते ही म्यूजिक चला देना। उधर रेखा ऑफिस से जल्दी उठ गई। सोचने लगी आज के दिन क्या लेकर जाया जाए। फिर सोचा चलो घर से ऑर्डर कर मंगा लेंगे। यही सोचते सोचते घर पहुंच गई। जैसे ही घंटी बजी, गेट खुला, रेखा की आंखें फटी और मुंह खुला का खुला रह गया कि तो ये बात थी, मैं तो सारा दिन सोचती रही कि किसी ने मुंह विश नहीं किया तो ये सब प्री प्लान था। इसी को कहते हैं सरप्राइज। मम्मी, मांझी और बबलू ने विश किया। पिंक रंग की साड़ी पाकर रेखा खुश हो गई। दुख था कि विपुल साथ में नहीं थे। बहू को उदास होते देख मांझी ने कहा, बेटा घाव जितना कुरेओगी उतना और उभर कर आएगा। हर अगला दिन नई उम्मीद लेकर आता है बेटी। मन का क्या है, वह तो खाली डब्बा है, जैसा हम बनाएंगे वैसा ही बन जाएगा। चलो बी हैप्पी, आज डिनर बाहर करेंगे, हम सबका मन बहल जाएगा, बबलू भी खुश हो जाएगा। फिर वे डिनर के लिए एक अच्छे रेस्टोरेंट में गए। बबलू बहुत खुश था। रेखा खाने का ऑर्डर कर रही थी तो पीछे से आवाज आई, हाय रेखा। रेखा ने घूम कर देखा, उसका कॉलेज का फ्रेंड सुमित था। सुमित को देख रेखा के चेहरे पर एक चमक सी आ गई। सुमित रेखा का अच्छा दोस्त हुआ करता था। वो अपने मन की हर बात उससे शेयर कर लिया करती थी। विपुल के गुजर जाने के बाद ऐसा कोई नजर नहीं आया जिसके आगे अपने आंसू बहाए। मांझी देखने लगी कि कौन हो सकता है। मांझी, यह मेरा कॉलेज का फ्रेंड सुमित। फिर उन्हें रेखा ने खड़े होकर पूछा, सुमित तुम यहाँ कैसे? What a surprise. वह मैं डिनर पर आया हूँ। कितने सालों बाद हम आज मिल रहे हैं। अचानक कहाँ गायब हो गए थे सुमित? न कोई फोन, न मिलना। वह एक ट्रेजेडी हो गई मेरे साथ। ट्रेजेडी? क्या हुआ? बताऊंगा, तुम एंजॉय करो। और तुम यहाँ कैसे रेखा? हम डिनर पर आए हैं। तभी बबलू बोल पड़ा, आज मेरी प्यारी मम्मी का जन्मदिन है। अच्छा जी, हैप्पी बर्थडे रेखा।
Thanks, आओ बैठो सुमित। नहीं, फिर कभी। बेटा कभी भी मिलने घर आ जाया करो, अच्छा लगेगा। सुमित को मांझी जानती नहीं थी, लेकिन फिर भी मांझी बोल पड़ी। मांझी के दिमाग में बस एक ही बात रहती, कोई अच्छा मैच मिल जाए तो रेखा का हाथ उसके हाथ में सौंप दूं। सुमित ने कहा, जी मांझी जरूर, मैं सम सकता हूँ, बस मैं भी परेशान था, इस बीच मिलना नहीं हो पाया। इतना कह सुमित चला गया। इसी बीच ऑर्डर आ चुका था। रेखा प्लेट में सब्जी डाल ही रही थी कि मांझी बोल पड़ी, बहू सुमित की शादी हो गई। रेखा चौंकते हुए बोली, ये कैसा सवाल है मांझी, क्या सोचने लगी आप? आपके दिमाग में क्या चल रहा है, मैं जानना चाहती हूँ। कुछ नहीं बेटा, क्या करूँ, इस बूढ़ी को बस तेरा ख्याल रहता है। इतना भी ख्याल ठीक नहीं मांझी, पता नहीं क्या क्या सोचने लगती हैं आप। इन सब ख्यालों में कहीं ऐसा न हो एक नई चोट उभर आए। घने अंधेरे के बाद ही सूरज की किरण आती है बेटा। समय की मांग यही है, समय सदा एक सा नहीं रहता। जब जीवन में किसी कारण से संतुष्टि मिलती है तो अंदर के घाव भरने लगते हैं। समय के साथ साथ बदलाव लाना जरूरी है। सही वक्त पर लिया फैसला सही होता है। मांझी का हाथ अपने हाथ में थामते हुए रेखा बोली, मांझी मैं ठीक हूँ। बेटी, मेरी जिंदगी का भी क्या भरोसा, मैं तुम्हें सुखी देखना चाहती हूँ। मांझी अगर मेरे हिस्से में सुख लिखा होता तो इस समय विपुल मेरे साथ होते। बेटा, कुदरत कभी किसी को कष्ट देकर कमजोर नहीं करती, बल्कि मजबूत करती है। सम मेरी बात, अकेली औरत को यह समाज चैन से जीने नहीं देता। मम्मी आइसक्रीम खानी है, तभी बबलू बोला तो बात अधूरी रह गई। मांझी आप आइसक्रीम का कौन सा फ्लेवर लेंगी? नहीं बेटा, मेरे लिए नहीं। रेखा बबलू को आइसक्रीम वाले के पास ले गई। वहीं सुमित भी एक बच्चे के साथ खड़ा था। बातों बातों में पता चला वह सुमित का बेटा है। सुमित ने बताया कि एक एक्सीडेंट में उसकी पत्नी और माता पिता का देहांत हो गया। वह और बेटा बच गए, इसी वजह से वह हमारे दुख में शामिल नहीं हो पाया। कैसे मैनेज किया होगा तुम ने सुमित? बहुत बुरा हुआ तुम्हारे साथ। मैं तो पति के बिना जीवन गुजार ही रही थी, लेकिन तुम्हारे साथ इतना सब कुछ। मुँह ले लगा कि मेरा दुख सबसे बड़ा है, किंतु ऐसा नहीं। अगर हम दुनिया पर नजर डालेंगे तो देखेंगे दुनिया में कितने गम हैं। परिवार में एक साथ तीन लोगों का चले जाना, मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई। उस पर बच्चे की परवरिश करना आसान नहीं था मेरे लिए। दोनों ने एक दूसरे का दुख सुना और फिर मिलने का वादा किया। इस बीच दोनों बच्चों में भी दोस्ती हो गई। बबलू ने खूब एंजॉय किया। आज वह बहुत खुश था। कितने समय बाद उसने बाहर का खाना खाया, आइसक्रीम खाए और एक नया दोस्त भी बन गया। खा ने कहा, चले बेटा। बबलू खुश होते हुए बोला, हाँ मम्मी। रेखा सुमित के बारे में सोचने लगी। उसने मांझी को सुमित के बारे में बताया। दोनों का दुख एक सा देख मांझी रेखा के लिए सुमित के सपने देखने लगी। वे यह मौका खोना नहीं चाहती थीं। रेखा ने तो इसी तरह अकेले जीवन बिताने को अपनी नियति मान लिया था, लेकिन मांझी ने ऐसा नहीं चाहा। बेटे विपुल को खोने के बाद बहू रेखा के लिए इससे अच्छा जीवन साथी हो ही नहीं सकता। जाते जाते रास्ते में एक बार फिर सुमित मिल गया। मांझी से रहा नहीं गया, कह बैठी, बेटा मिलते रहना, मुंह अच्छा लगेगा, अपना फोन नंबर दे दो बेटा। जी मांझी। मांझी रेखा का मन जाने बिना सुमित के सपने देखने लगी। अब मांझी हर दो दिन बाद किसी न किसी बहाने सुमित और उसके बेटे को बुला लेती और खुश रहती। जैसा वह चाह रही थी वैसा ही हो रहा था। जिस दिन सुमित आता, मांझी दोनों को कमरे में छोड़ किसी न किसी बहाने वहां से चली जाती। रेखा का मन बदलने लगा। सुमित का साथ पाकर रेखा खुश रहने लगी। हर शाम सुमित का घर में इंतजार होता। सुमित परिवार का हिस्सा बनता जा रहा था। रेखा को भी सुमित का इंतजार रहता। घर में हंसी गूंजने लगी। दोनों बच्चे भी एक दूसरे के साथ खुश थे। जिस दिन सुमित नहीं आता, सबकी शाम खामोशी में ही बीत जाती। न जाने क्यों रेखा भी उदास हो जाती। सबको सुमित की आदत सी पड़ गई थी। रेखा सोचती, पता नहीं क्यों सुमित के आने के बाद सब कुछ कैसे बदल गया, क्यों मेरा मन बदलने लगा। लेकिन अतीत है कि पीछा ही नहीं छोड़ रहा। मेरे लिए क्या ठीक रहेगा, अतीत या वर्तमान? इसी उहापोह में रात गुजर जाती। मांझी के हृदय में रेखा के लिए जो दुख था उसमें सुकून था। सोचती, जब प्यार परवाना चढ़ जाएगा तब सुमित और रेखा की कोर्ट मैरिज करेगी। वक्त के साथ साथ एक दिन ऐसा आया भी, मांझी ने रेखा के सामने सुमित से कह डाला, बेटा मैं रेखा का हाथ तुम्हारे हाथों में सौंपने की सोच रही हूँ। बबलू को पिता का प्यार मिल जाएगा और बेटी को माँ का। तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? तुम भी बच्चे के साथ अकेले हो, परेशानियां बहुत आती होंगी। इतना सुनना था, रेखा बोली पड़ी, नहीं मांझी, ऐसा नहीं होगा। सुमित मेरा दोस्त है, अच्छा दोस्त है, मैं उससे हर दुख और परेशानी शेयर कर सकती हूँ, लेकिन सुमित को एक पति के रूप में नहीं देख सकती। क्यों आए सुमित तुम मेरे जीवन में? तुमने चाहे मेरे दिल में कितनी भी जगह बना ली हो, लेकिन प्रत्यक्षतः परायपन की रेखा अभी भी उतनी ही मोटी है, शायद ये कभी धुंधली भी नहीं हो पाएगी। दोनों एक दूसरे को देख खामोश थे। रेखा कह बैठी, सुमित क्या एक दूसरे का दुख बांटने के लिए पति बनना जरूरी है? हम एक अच्छे दोस्त के रूप में एक दूसरे का सहारा बन सकते हैं। क्या तुम भूल पाओगे निकिता को? सुमित बिना कुछ कहे वहां से चला गया। मांझी से रहा नहीं गया, वे विचलित हो गईं। रेखा से कहा, विधवा औरतों के लिए समाज अभिशाप है। सारा समाज जो मर्द बाहुल्य है तुम्हें एक अलग नजरिए से देखेगा। उसकी गंदी नजर, गंदी हरकतें क्या क्या सहोगी। मैंने भोगा है, इस दौर से गुजर चुकी हूँ। जब अंधेरा होता है तो सवेरा भी फूटता है। परिवर्तन संसार का नियम है। मांझी जिन रिश्तों में समता करना पड़े वे रिश्ते जिंदा तो रहते हैं पर उनमें जिंदगी नहीं होती। बबलू, आप और मैं इसमें किसी चौथे की गुंजाइश नहीं, और मैं खुश हूँ। यही मेरी दुनिया है। धूल लग जाए तो मिटाना आसान होता है, लेकिन जहाँ जंग लग जाए न तो मुश्किल। मांझी की आंखों के सामने कितने चित्र बनता बिगड़ते रहे, उनका न इक्का काम आया न दुख का, और वे हार गईं। इतना कह रेखा अपने कमरे में चली गई। अभी भी विपुल की महक से कमर भरा हुआ था, उस महक से जो रोम रोम में बसी थी। अगले दिन स्कूल जाने के लिए रेखा ने बबलू से कहा, जा नहा कर आओ। बबलू नहाने के लिए बाथरूम की ओर भाग गया। कुछ देर बाद बबलू ने आवाज लगाई, मम्मी तौलिया देना जरा। बबलू के तौलिया मांगने पर रेखा को अपनी बात याद आ गई और एक हल्की सी मुस्कान उसके होठों पर तैर गई। मांझी ये देख पूछ बैठी, इस मुस्कान की वजह? बेटा, मुंह अपनी शादी से पहले की बात याद आ गई। मैं नहाने जा रही थी तो तौलिया ले जाना भूल गई। नहाने के बाद मैंने माँ को आवाज़ लगाई, माँ जरा तौलिया पकड़ा देना। तो माँ ने तौलिया तो दे दिया, लेकिन साथ में कहा कि बेटी आज तो मैं दे रही हूँ, आगे से ध्यान रखना। यह गलती दोबारा ना हो, अभी से आदत डाल लो। ससुराल में ऐसा हुआ तो कौन देगा, तुम्हारी सास। लेकिन मांझी यह गलती एक दिन फिर हो गई। मैं ने माँ को तौलिया पकड़ाने के लिए आवाज़ लगाई तो माँ नहीं आई। मेरे बदन का सारा पानी इंतजार में सूख गया, लेकिन माँ ने तौलिया नहीं दिया। मुँह इस सास नाम ने बहुत परेशान किया। मांझी हंसते हुए बोली, अच्छा तो ये बात थी। अगले दिन रेखा ऑफिस के लिए तैयार होने जा रही थी। कुछ देर भी हो गई थी, हड़बड़ में नहाने के लिए तौलिया ले जाना भूल गई। नहाने के बाद बाथरूम से आवाज लगाई कि विपुल जरा तौलिया दे देना। दरवाजा खोलकर हाथ बाहर निकाला तो मांझी ने हाथ में तौलिया पकड़ा दिया। रेखा के मुख से विपुल नाम सुन मांझी सोच बैठी, इन यादों पर किसी का वश नहीं। उधर जैसे ही रेखा ने तौलिया पकड़ा, अचानक मां के कहे शब्द उसके मानसपटल पर घूम गए कि कपड़ों के साथ तौलिया ले जाने की आदत डालो बेटी, वरना ससुराल में तौलिया कौन पकड़ाएगा, तुम्हारी सास। रेखा वहीं सिर पकड़कर बैठ गई।